पच्चीस हजार फीट की ऊंचाई पर 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हजार उड़ रहा था कि अचानक जोरदार गर्जना हुई और 400 पैसेंजर्स चीखने चिल्लाने लगे। एक शख्स खिड़की से कुदरत का कहर देख रहा था, लेकिन उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। उसकी सांसें सूख गई थीं, क्योंकि हवाई जहाज पर बिजली गिरी थी। गनीमत रही कि जहाज सुरक्षित रहा, वरना जोरदार धमाके के साथ सभी पैसेंजर्स मारे जाते। मंजर इतना डरावना है कि वीडियो देखकर एक बार तो आपकी जान भी हलक में अटक जाएगी। डरावना नज़ारा देखना चाहते हैं तो सोशल मीडिया पर viral video देखिए। कहेंगे किस्मत से दूसरा जीवन मिला 400 लोगों को। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार एयर कनाडा का बोइंग 777 विमान ने वैंकूवर एयरपोर्ट से लंदन के हीथ्रो एयरपोर्ट के लिए उड़ान भरी थी। टेक ऑफ किया था कि मौसम खराब हो गया और बिजली कड़कने लगी, जो जहाज को चीरते हुए निकली गई। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वीडियो को at the new area 51 नामक अकाउंट से अपलोड किया गया। वीडियो सिर्फ 16 सेकंड का है और इसे लाखों लोग देख चुके हैं। हजारों लोगों ने लाइक और शेयर भी किया है, लेकिन वीडियो वाकई देखने लायक है। ऐसा नज़ारा किसी ने कभी देखा नहीं होगा। वीडियो देखकर एक्स यूजर्स तरह तरह की प्रतिक्रियाएं व्यक्त कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा कि इतना खौफनाक मंजर देखकर पायलट को अलर्ट रहने के लिए कॉफी पीने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक यूजर ने लिखा कि मंजर वाकई काफी डराने वाला है। एक और यूजर ने लिखा कि बिजली का स्पार्क ऐसा था मानो हजारों वोल्ट की लाइन हो। पोस्ट के एक कमेंट में लिखा था कि जानकारी चौंकाने वाली है, लेकिन काफी दिलचस्प है कि जहाज पर बिजली गिरने से कोई प्रभाव नहीं पड़ता, क्योंकि जहाज के बाहर की जो लेयर है वो कार्बन से मिलकर बनी होती है। बिजली ना गिरे इसलिए तांबे की पतली परत इस पर चढ़ाई जाती है, लेकिन बिजली के टकराने की आवाज़ सुनी जा सकती है।